नारी शिक्षा पर निबंध। भारतीय समाज के सही आर्थिक और सामाजिक विकास के लिए नारी शिक्षा बेहद ज़रूरी है। महिला एवं पुरुष दोनों ही एक सिक्के के दो पहलू हैं। जिस तरह से साइकिल का संतुलन दोनों पहियों पर निर्भर होता है, उसी तरीके से समाज का विकास भी पुरुष और महिला के कंधों पर आश्रित है। दोनों ही देश को नई ऊंचाइयों तक ले जाने की क्षमता रखते हैं, इसलिए दोनों को ही बराबर की शिक्षा का हक मिलना ज़रूरी है। अगर इन दोनों में से किसी भी एक की शिक्षा का स्तर गिरा तो समाज की प्रगति होना नामुमकिन है। भारत की उन्नति के लिए महिलाओं का शिक्षित होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अपने बच्चों की पहली शिक्षक माँ ही होती हैं, जो उन्हें जीवन की अच्छाइयों और बुराइयों से अवगत कराती है। अगर नारी शिक्षा को नज़रअंदाज किया गया तो देश के भविष्य के लिए यह किसी खतरे से कम नहीं होगा। एक अनपढ़ महिला में वो काबिलियत नहीं होती जिससे वह अपने परिवार, बच्चों का सही ख्याल रख सके। इस कारण आने वाली पीढ़ी कमज़ोर हो जाएगी। हम महिला साक्षरता के सारे लाभ की गिनती तो नहीं कर सकते, पर इतना ज़रूर कह सकते हैं कि एक शिक्षित महिला अपने परिवार और बच्चों की ज़िम्मेदारी को अच्छे से निभा सकती है, उन्हें अच्छे बुरे का ज्ञान दे सकती है, सामाजिक तथा आर्थिक कार्य करके देश की प्रगति में अपना योगदान दे सकती है। एक पुरुष को शिक्षित करके हम सिर्फ एक ही व्यक्ति तक शिक्षा पहुँचा पाएँगे, पर एक महिला को शिक्षित करके हम पूरे देश तक शिक्षा को पहुँचा पाएँगे। महिला साक्षरता की कमी देश को कमज़ोर बनाती है, इसलिए यह बहुत ज़रूरी है कि महिलाओं का उनकी शिक्षा का हक दिया जाए और उन्हें किसी भी तरह से पुरुषों से कम ना समझा जाए। निष्कर्ष। आज के समय में भारत महिला साक्षरता के मामले में लगातार प्रगति कर रहा है। हिंदुस्तान के इतिहास में भी बहादुर महिलाओं का ज़िक्र किया गया है। मीराबाई, दुर्गावती, अहिल्याबाई, लक्ष्मीबाई जैसी कुछ मशहूर महिलाओं के साथ साथ वेदों के समय की महिला दर्शनशास्त्री गार्गी, विश्वम्भरा, मैत्रेयी आदि का भी उदाहरण इतिहास के पन्नों में दर्ज है। ये सब महिलाएँ प्रेरणा का स्रोत थी। समाज और देश के लिए दिए गए उनके योगदान को हम कभी नहीं भूल सकते।